दोस्तों, बीते शुक्रवार को बॉक्स ऑफिस पर एक ऐसी फिल्म रिलीज हुई जिसका इंतजार फैंस और मेकर्स दोनों को था। फिल्म के स्टार कास्ट भी अपनी इस अपकमिंग फिल्म का बेसब्री से इंतजार कर रही थी, लेकिन इस फिल्म की लुटिया बॉक्स ऑफिस पर बुरी तरह डूब चुकी है। हम बात कर रहे हैं इस साल की Akshay Kumar स्टारर पहली फिल्म Selfiee की। Akshay Kumar और इमरान हाशमी स्टारर फिल्म Selfiee बीते दिन 24 फरवरी को सिनेमाघरों में रिलीज हुई। फैंस के बीच इस जोड़ी को पहली बार बड़े पर्दे पर देखने के लिए काफी एक्साइटमेंट भी थी। हालांकि फिल्म रिलीज हुए चंद घंटे ही हुए थे कि मेकर्स को एक बड़ा झटका लग गया। दरअसल फिल्म रिलीज के दिन ही पायरेसी का शिकार हो गई। Selfiee के रिलीज के कुछ घंटे बाद ही लीक होने से फिल्म के बॉक्स ऑफिस कलेक्शन में गिरावट आने वाली है, क्योंकि यह फिल्म रिलीज के दिन ही लीक हो गई। Akshay Kumar और Emraan Hashmi star film Selfiee Filmzilla, Tamil Rockers, Telegram, Movie Rules और अन्य टोरेंट साइट पर फुल एचडी प्रिंट में ऑनलाइन लीक हो गई है। इसी के साथ Selfiee रिलीज के दिन ही पायरेसी का शिकार होने वाली लेटेस्ट फिल्म की लिस्ट में शामिल हो गई है। हालांकि Selfiee के फर्स्ट डे कलेक्शन के कंफर्म आंकड़े अभी तक सामने नहीं आए हैं, लेकिन Selfiee फिल्म का हश्र देखकर एक बात तो साफ हो गई है कि Akshay Kumar के फिल्मी करियर पर किसी की बुरी नजर पड़ गई है। पिछले साल Akshay Kumar की ज्यादातर फिल्में फ्लॉप ही साबित हुई थी। फिल्में लगातार फ्लॉप तो हो ही रही थी, साथ ही बुरी तरह अक्षय ट्रोल भी हुए थे और कुछ ऐसा ही उनके साथ इस साल की शुरुआत में भी हो चुका है। दोस्तों, आपको याद होगा कि इस साल की शुरुआत में जब अक्षय की पहली मराठी फिल्म वेदात मराठे वीर दौड़ लड़े सात से जब अक्षय का फर्स्ट लुक रिवील किया गया, तब भी Akshay Kumar को काफी ज्यादा ट्रोल किया था पब्लिक ने। शिवाजी महाराज के लुक में अक्षय फैंस को जरा भी पसंद नहीं आ रहे थे और अब अक्षय की इस साल की पहली फिल्म यानी कि Selfiee भी ऑनलाइन लीक हो गई है। ऐसे में इसका सीधा असर अक्षय के करियर पर पड़ने वाला है। खैर, अक्षय के पास हमेशा की तरह इस साल भी फिल्मों की भरमार है, उनके पास फिल्मों की कोई कमी नहीं है। Selfiee फिल्म से वो फुर्सत पा चुके हैं। इसके बाद वो Tiger Shroff के साथ अपनी अपकमिंग फिल्म Bade Miyan Chote Miyan की शूटिंग में बिजी चल रहे हैं। दोस्तों, बात करें फिल्म Selfiee की तो राज मेहता के डायरेक्शन में बनी film Selfiee Malayalam film Driving Licence का ही ऑफिशियल हिंदी रीमेक है। फिल्म में Akshay Kumar और इमरान हाशमी के अलावा डायना पेंटी और नुसरत भरूचा भी अहम रोल में दिखाई दी हैं। फिल्म में अक्षय ने एक सुपरस्टार का रोल निभाया है, जबकि इमरान सुपरस्टार के फैन के किरदार में है, जो एक पुलिस वाला है। दोनों के बीच कुछ ऐसा हो जाता है कि वो एक दूसरे के खिलाफ हो जाते हैं। फिल्म की कहानी एक सुपरस्टार और फैन के बीच जब जंग हो जाती है तो क्या होता है, इस पर बेस्ड होने वाली है। ये फिल्म फैंस को पसंद तो आई है, लेकिन Akshay Kumar की बुरी किस्मत ने एक बार फिर से उनको धोखा दे दिया। दोस्तों, Selfiee फिल्म को लेकर आपकी क्या राय है, कमेंट करके जरूर बताइएगा। हमारा वीडियो आपको कैसा लगा ये भी आप कमेंट करके बता सकते हैं। वीडियो अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं, जिससे हमारे सभी वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहें।